तो देखो एक क्वेश्चन है, इसमें कहते हैं बॉडी ऑफ mass m और वो पहले से ही किसी planet का चक्कर लगा रही थी। Body mass moving in circular orbit around a planet, orbit R है, मतलब यहाँ से जो डिस्टेंस है, ये वाला जो डिस्टेंस है आर्बिट का, ये जो सेंट्रल डिस्टेंस है ये आर है planet के सेंटर से। अब अनदर बॉडी में बी जो है जिसका मास इसके इसका mass m था और जो बी है उसका mass m by two है, sorry, collide with way v by two, the v by two जिसकी वेलोसिटी v by two थी और that of a collision completely inelastic है, तो कंबाइंड मास किस तरह के पाथ में मूव करेगा। तो चलो कोलिजन मैं सीधा सीधा करा देता हूँ। इससे क्या होगा कि कोलिजन अगर मैं इस लाइन में सीधा सीधा करा दूंगा तो इससे क्या होगा कि मोमेंटम कंजर्व कराने में फ़ायदा होगा, बाकी कुछ बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला नहीं है। और कुल मिला के सवाल के लिए तो अच्छा है। तो मोमेंटम यहाँ से मैं सीधी सीधी लाइन में यहाँ से मान लेता हूँ, ये जो बॉडी है जिसका mass m by two है और इसकी वेलोसिटी v by two है, वो ऐसे आ रहा है और आके इसे कोलिजन कर लिया, ठीक है। तो ये जो पहले है इसकी वेलोसिटी v थी, तो इनिशियल मोमेंटम फाइनल के बराबर होगा, तो इनिशियल मोमेंटम इसकी एम बी हो गई और इसकी हो जाएगी v by two और m by two, और फाइनल मास जो है mass m by two plus m चिपक गए और वेलोसिटी v डैश, ठीक है। हमको नहीं पता किधर जा रहे हैं, तो फाइनल मास वो चिपक गए उस पॉइंट पे। तो यहाँ तुम देखोगे तो यहाँ से तुम देखोगे तो v by two मतलब five M B, five M B by two यहाँ से, और यह आ जाएगा three M B, three M upon two, तो that is basically v dash. तो v डैश ने यहाँ से तुम देखोगे five M B by four आ जाएगा ये, तो five M B by four, तो ये टू टाइम्स इससे कट गया और एक एम ने एक एम को कट गया, तो फाइनल जो वेलोसिटी इन कंबाइंड मास का वो फाइव सिक्स अपॉन भी, तो ये वाला, तो भी क्या था भाई, आर्बिटल वेलोसिटी, भी क्या था, आर्बिटल वेलोसिटी इनिशियल था। तो अभी जो आर्बिटल, अभी जो वेलोसिटी आया इन दोनों का वो तो इससे कम आया ना, तो v dash is less than v, तो v डैश ले, इसका मतलब ये हुआ कि वो उस आर्बिट में घूमेगा ही नहीं, मतलब वो उसी आर्बिट में चक्कर लगाएगा, ये बात बिल्कुल गलत है। तो start moving in circular orbit, ये बात बिल्कुल गलत है। अगर स्पीड कम हुआ है, planet का स्पीड कम हुआ, तो वो डिस्टेंस, ये डिस्टेंस इधर कहीं आर्बिट में गया होगा, ठीक है, क्योंकि पास आते हैं planet तो स्पीड ज़्यादा होता है, दूर जाएंगे तो ये तो कंबाइंड मास जो है वो सैटेलाइट का जो मास है वो ऑर्बिट तो चेंज हो गया होगा, ये तो बात क्लियर है। अब वो स्केप करेगा कि नहीं करेगा भाई, तो ये वाली जो स्पीड सिंस radius आर है और अर्थ के बहुत पास है तो escape velocity root two times orbital velocity होती है, तो root two times orbital velocity है। तो ये जो नई वाली वेलोसिटी आई वो तो लेस देन है इनिशियल वाले से, बट एक खुद दोनों लेस हैं एस्केप वेलोसिटी से, ठीक है। तो एस्केप वेलोसिटी सबसे ज़्यादा इसमें, मतलब एस्केप कर नहीं सकता और फॉल करेगा नहीं, तो ये इस continue fall toward the earth planet, ये भी बिल्कुल गलत है। एस्केप फ्रॉम द, ये भी बिल्कुल गलत है। Start moving in elliptical path, तो ये सही है क्योंकि उसका स्पीड थोड़ा सा ज़्यादा हो गया तो वो इस टाइप के इलिप्टिकल पाथ में मूव करेगा प्लेनेट के अराउंड। तो आई होप कि आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा, बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। लॉजिकली हमने एनालिसिस इसको कर दिया। Thanks for watching this video.